हेलो बच्चों, आज का टॉपिक है अरारोट और कॉर्नफ्लोर। मैं दोनों को पहचान करने का तरीका बताती हूँ। वैसे तो मार्केट में आप बोलोगे तो ऐसे ही दे देते हैं मार्क मार्केट में, बट आप उसको कैसे पहचान सकते हो और ये किन किन की चीज़ों में यूज होता है, अरारोट से क्या बनाते हैं और कॉर्नफ्लोर से क्या बनाते हैं किचन में, तो मैं आपको बताऊंगी डिटेल में। थोड़ा ध्यान से लास्ट तक देखना, क्योंकि कोई ना कोई पॉइंट लास्ट तक रह जाता है बताने के लिए, तो आप वो उसे मिस ना करो। और जिन बच्चों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर दें, बेल बटन दबा दें और शेयर कर दें। ओके, मैं स्टार्ट करती हूँ। ये हमारा अरारोट है और अरारोट को कैसे पहचानते हैं, इसको हाथ में पकड़ेंगे तो ये एकदम से सिल्की पाउडर जैसा, जैसे हम फेस पाउडर लगाते हैं, टेलकम पाउडर लगाते हैं उस टाइप से, और एकदम से चिकना सा लगता है हाथ से छूने में। और ये किस किस चीज़ में यूज होता है अरारोट? अरारोट जो मार्केट में टिक्की बनती है आलू की, जिसको दही चटनी या सॉल्ट के साथ खाया जाता है, और आलू की टिक्की जो बनती है उसमें आलू में मिक्स करने के लिए इसका यूज किया जाता है। और क्योंकि इसी अरारोट अरारोट को डालने से जो टिक्की होती है वो वो क्रिस्पी बनती है, और जो वो बनते हैं फिंगर चिप्स, ओके हाँ फिंगर चिप्स बनते हैं, उनमें भी अरारोट का ही पाउडर डाल के उसको मिक्स कर दिया जाता है, फिर उसको सेका जाता है। तो ये अरारोट बहुत काम की चीज़ है। और भी कुछ चीज़ें हैं जिनमें इसका यूज होता है, बट ज़्यादातर आलू को क्रिस्प बनाने के लिए या कोई भी चीज़ को आपको क्रिस्प बनाना है तो अरारोट का यूज किया जाता है। अब हम जानते हैं कॉर्नफ्लोर के बारे में। कॉर्नफ्लोर का यूज ज़्यादातर वेजिटेबल्स में होता है। जब हम वेजिटेबल बनाते हैं तो वो पतली हो जाती है, तो उसे थिक करने के लिए इसका यूज किया जाता है। और आइसक्रीम बनाने में भी कॉर्नफ्लोर का यूज किया जाता है। और ये कॉर्नफ्लोर है क्या? कॉर्नफ्लोर होता है जो मक्का होता है, मक्के का अंदर का जो पार्ट होता है महीन वाला, वो कॉर्नफ्लोर होता है। तो ये इसको भी, इसको हम सब्जियों को गाढ़ा करने के काम में लेते हैं। और भी इसके यूज हैं, जैसे आइसक्रीम बनाते हैं तो उसमें भी इसको डाला जाता है। और ज़्यादातर तो मैं इसका यूज जैसे कोई सब्जी ग्रेवी वाली सब्जी होती है और टमाटर कभी-कभी खट्टे ज़्यादा आते हैं तो मैं उसमें ग्रेवी में इसका थोड़ा सा यूज करती हूँ। और मैंने पिछले वीडियो में वो रेसिपी बताई थी आपको सूप वाली, उसमें भी मैंने ये थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर डाल के उसको थिक किया था।
और भी चीज़ें बनती हैं इससे, काफ़ी सारी चीज़ें बनती हैं। किचन में ज़्यादातर यूज कॉर्नफ्लोर का होता है और कुछ चीज़ों में जो नाश्ता वगैरह बनता है उसमें अरारोट का यूज होता है और वेजिटेबल वगैरह में ज़्यादातर यूज कॉर्नफ्लोर का होता है। और इन दोनों में बस यही अंतर है, ये सिल्की जैसा होता है, एकदम सिल्क जैसा जैसे पाउडर होता है और ये हल्का सा एकदम है, वो तो पाउडर जैसा ही है, बट ऐसे नहीं कि इस पे से उंगली एकदम से फिसल रही है। इस, इसको छूने से उंगली फिसलती नहीं है। इसको छूने से हाँ ये महसूस होता है कि हाँ ये पाउडर है, हल्का सा रफ पाउडर है, जैसे एकदम से चिकना नहीं है, जैसे उंगली फिसल जाए। और इस पे से इसको छूने से, अरारोट को छूने से उंगली एकदम से ऐसे फिसलती है, ऐसे लगता है कि बस ये गया। I hope आपको इन दोनों में अंतर समझ में आ गया होगा। देखने में आप कुछ नहीं बता सकते हो, ना टेस्ट करने से इसको बता सकते हो, बस आप इसको थोड़ा सा टच करोगे तो आप तुरंत समझ जाओगे कि ये अरारोट है और ये कॉर्नफ्लोर है। और मार्केट में कॉर्नफ्लोर ज़्यादातर पैकिंग में आता है और अरारोट ज़्यादातर लूज आता है, लूज ऐसे ही ज़्यादातर लूज आता है और पैकिंग में कम आता है। तो मैं तो इसे लूज मंगाती हूँ और इसको पैकिंग में ही मंगाती हूँ। इसके तो छोटे बड़े कई तरह की वैरायटी आती है कॉर्नफ्लोर की। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। और जिन बच्चों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर दें। ऐसी ही जानकारी मैं आपको देती रहूँगी जो आपके बहुत काम की हैं। कुकिंग में ये सारी चीज़ें बहुत काम आती हैं और वैसे भी कुछ भी बनाओ, नाश्ता बनाओ या खाना बनाओ, तो ये सब बेसिक चीज़ों की जानकारी आपको होनी चाहिए। ओके।